हेलो हेरीबान मैं जेनियोड आपका बहुत बहुत स्वाक्त करता हूँ अपने उलाइन प्लेफूम पे जो बच्चे जेई 2023 के लिए परिप्रेशन करें उन बच्चों के लिए बहुत अच्छी कबर है कि वैसे तो देखो अगर हम IIT की बात करें तो अपने इंडिया के अंद जो को यह मुका मिल सकता है कि जो साथ नई IIT बनने जा रही है अलग-अलग कंट्रीज के अंदर ठीक है दूसरी कंट्रीज के अंदर 7 नई IIT बनेगी उसके अंदर क्या होगा कि आपको बता देता हूं कि कंट्री कौन सी होगी UK होगी UAE होगी भी Egypt होगी साओधी अरेभिय होगी और Qatar होगी और Malaysia और Thailand यह अलग कंट्रीज के अंदर आपका 7 कंट्रीज के अंदर टोटल 7 नई IIT बनने जा रही है तो इसके अंदर क्या होगा कि जो इंडिया के जो बच्चे हैं उनके लिए special reservation होगा वहां पे 20% के अप्रोक्ष में बात चल रही है भी 20% इसके अंद तो यार आपके लिए यह भी benefit होगा कि देखो अलग लग देश्चों के अंदर आप सोचो यार इतनी ज्यादा demand हो रही है IIT तो बहुत अच्छा मुका है आपको बहुत बढ़िया level पे अलग लग कंट्री के अंदर आपको मुका मिलेगा अपने IIT क्रैक करोगे अगर 2023 में तो यह जीजे आपको सारा का सारा आपको benefit मिलेगा शिटे आपकी बढ़ेगी तो हर बच्चा इसके अंदर जो बच्चा मालो बढ़िया preparation करेगा उसको जुरूर मुका मिलेगा तो आपके पास जो time है वो इस session के लिए बहुत कम time रहेगा यह बता देता हूं आपको तो अगर अलगला countries में जाना है तो देखो यार आपको number भी लेकर आने पड़ेंगे बढ़ी आपको preparation करने पड़ेगी IIT आपको advance का paper भी कलियर है करना पड़ेगा तब ही जाके आपको इनके अंदर क्या मिलेगा admission मिलेगा तो यह एक आपके लिए नई update है तो बहुत अच्छी